हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kaddu ki sabji जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। जैसे हम पार्टियों में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही सब्ज़ी आज हम घर पे बनाएंगे और बहुत ही आसान से तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये kaddu लिए हैं, आप देख पा रहे होंगे मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। और आपको मतलब छोटे साइज़ के लेने हैं जो कच्चे हो, मतलब ऐसे नहीं लेने जिसके अंदर बीज हो, उनसे क्या होता है अच्छा टेस्ट नहीं आ पाता है सब्ज़ी के अंदर। तो मैंने यहाँ पे ये आधा किलो के करीब kaddu लिए हैं। आपके यहाँ पे इनको क्या बोलते हैं प्लीज़ कमेंट में ये ज़रूर बताना मुझे कि क्या बोलते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे kaddu को कट कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे। और इनको कट करने से पहले भी हमें वॉश करना है और कट करने के बाद में भी वॉश करना है, इस बात का खास ख्याल रखना है। और अब हम इस लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई के अंदर डालेंगे सरसों का तेल। जो भी कुकिंग कुकिंग ऑयल आप यूज़ में लेते हो वो आप डाल दीजिए। ऑयल के अच्छे से गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा और आधी छोटी चम्मच के करीब ही डालेंगे इसके अंदर कसूरी मेथी, जिसे नागौरी मेथी भी बोलते हैं। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है, मतलब कई लोगों को इसका फ्लेवर नहीं पसंद होता है, तो आप इसको बिल्कुल पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हो। तो ये देखिए, जीरा पकने के बाद में मैंने इसके अंदर प्याज और हरी मिर्ची भी डाल दी है ताकि ये दोनों चीज़ें भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। क्योंकि अगर हम कोई भी सब्जी हो प्याज और हरी मिर्ची को पहले फ्राई कर लेते हैं ना, तो उसका एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है पूरे ऑयल के अंदर और बहुत ही टेस्टी बनती है हमारी सब्ज़ी। अब मैं यहाँ पे डालूँगी टमाटर। टमाटर मैं यहाँ पे इसलिए पहले डाल दिए हैं ताकि मैं इनको मैश कर पाऊँ। अगर आपको मैश किए हुए टमाटर पसंद नहीं है तो आप इसको टमाटर तो लास्ट में भी डाल सकते हैं, क्योंकि थोड़ी सी आंच में ही ये पक जाते हैं। तो मैंने टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब बारी आती है इन kaddu की, तो मैं यहाँ पे कटे हुए kaddu डाल देती हूँ और इनको लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बनती है इनकी सब्ज़ी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। प्लीज़ आप एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई करना और प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी, या फिर आपकी फैमिली को जब उन्होंने खाई तो उनका कैसा रिएक्शन था, प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे kaddu को लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अगर आपको कसूरी मेथी पसंद है ना, तो आप इसके अंदर ज़रूर डालिएगा। कसूरी मेथी का अलग ही टेस्ट आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच की लाल लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच के करीब डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर। सभी मसालों को गैस का फ्लेम कम करते हुए मिक्स कर देंगे। पानी अभी हमें इसके अंदर नहीं डालना है। लगभग दो से तीन मिनट तक मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे गैस का फ्लेम कम करके, उसके बाद ही हम इसके अंदर पानी डालेंगे। हम हाथों हाथ पानी, कोई भी सब्जी हो हाथों हाथ पानी नहीं डालना चाहिए, वरना इसकी ग्रेवी है वो टेस्टी नहीं बन पाती है। थोड़ा सा मतलब सब्ज़ी जब आधी पक जाए ना, उसके बाद में इसके अंदर पानी डालना चाहिए। आप देखना बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनेगी।
और मैं यहाँ पे बिल्कुल देसी स्टाइल से और सिंपल तरीके से ही बताती हूँ, कोई भी रेसिपी हो, चाहे मटन की हो या फिर नॉर्मल सब्ज़ी की हो तो उसको हर कोई बना सकता है। बस मेरा यही है कि हर कोई बना सकता है, हर कोई सब्ज़ी मतलब छोटे बच्चे भी बना सकते हैं, यहाँ तक कि सात आठ साल के बच्चे भी इसको आसानी से बना सकते हैं। बस इतना सिंपल तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, इससे सिंपल और क्या हो सकता है वही बताओ। और मैंने इसके अंदर एक चम्मच के करीब लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है और उसको भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सभी मसालों को और लहसुन के पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर दिया। आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा कलर आया है इसका। और बस अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लगभग आधा गिलास के करीब तो डाल ही देंगे। और पानी को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पानी को अच्छे से मिक्स कर दिया है, अच्छे से ग्रेवी बन गई है हमारी। और अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। अगर आपको ग्रेवी पसंद नहीं है तो आप इसके अंदर बिल्कुल भी पानी मत डालिए और गैस का फ्लेम बिल्कुल कम करके ढक्कन लगा के इसको पका लीजिए। बट मैं यहाँ पे ग्रेवी बना रही हूँ क्योंकि ग्रेवी है ना इसकी बहुत टेस्टी बनती है। तो अगर आप सूखी सब्ज़ी खाते हो तो इसकी ग्रेवी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी सबको। तो इसको बस हम पानी डालने के बाद में ढक्कन लगा देते हैं। सिर्फ दो से तीन मिनट तक गैस का फ्लेम कम करके ही पकाएंगे क्योंकि इससे ज़्यादा तो हमने पहले ही इसको पका लिया है, तो बस ज़्यादा नहीं गलाना है इसको। मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। हमारी kaddu ki sabji बन के रेडी हो चुकी है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मज़ेदार, आपको ज़रूर पसंद आएगी। चलिए इसको अलग बर्तन में निकाल देते हैं। बहुत ही अच्छी बनी है, इसका कलर देखिए कितना प्यारा है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप चाहो तो लास्ट में इसके अंदर गरम मसाला डाल सकते हो, बहुत टेस्टी बनेगी। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी और आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में एक बार फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।